नमस्ते फ्रेंड्स, मैं मधुलिका आप सबके लिए foodconnection में लेकर आई हूँ एकदम बेसिक सी recipe. ये है colourful tutti fruity, जो कि बनाएंगे हम तरबूज के छिलकों से, जिन्हें हम अक्सर फेंक देते हैं। इन्हें बनाकर आप fridge में स्टोर करें और इन्हें आप आइसक्रीम, desserts और मिठाइयों में यूज़ करें। बच्चों को ये बहुत ही पसंद आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बचे हुए छिलकों से टूटी फ्रूटी बनाना।
तो इन तरबूज के छिलकों को इस बार फेंके ना, इस तरह से हम इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और इसका जो रेड पार्ट है जो काफ़ी सॉफ्ट होता है और साथ ही में हम आपके ग्रीन पार्ट जो कि काफ़ी हार्ड होता है इसे निकाल लेंगे। हमें यहाँ पे टूटी फ्रूटी बनाने के लिए बीच का वाइट पार्ट चाहिए, जिससे बहुत ही आसानी से हम टूटी फ्रूटी बना सकते हैं। मैंने पहले कच्चे पपीते से टूटी फ्रूटी बनाना सिखाया था, तो यदि आप मार्केट ना जा सकें और यहाँ पे आपके पास वाटरमेलन के छिलके रखे ही हैं तो इसी से हम आज बहुत ही आसानी से टूटी फ्रूटी बना लेंगे। इन्हें लंबे लंबे टुकड़ों में कट करें, फिर छोटे पीसेस में इस तरह से कट करेंगे तो बहुत ही जल्दी से हमें यहाँ पे छोटे छोटे से पीसेस कट होकर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ये सभी कट करके रख रखे हैं। इन्हें आप एक बोल में इकट्ठा कर लें। अब इन्हें हम बॉईल करेंगे। तो बॉईल करने के लिए आप एक कढ़ाई में थोड़ा सा पानी रख लें और इसे पानी को बॉईल आते ही हम ये जो तरबूज के छिलके हैं इन्हें इसमें डाल देंगे और 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकने देंगे। बहुत ही जल्दी पक जाते हैं क्योंकि सॉफ्ट होते हैं। और इन्हें इस तरह से हम यहाँ पर बॉईल करने के बाद में गैस को बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। तो इस तरह से छानने के बाद में अब हम इन्हें मीठा करेंगे, क्योंकि अभी हमने इन्हें प्लेन पानी में उबाला था। प्लेन पानी में उबालने के बाद में हम यहाँ पर वापस एक बर्तन रखेंगे, उसमें आधा कप पानी और आधा कप हम चीनी डालेंगे और चीनी को अच्छे से मेल्ट होने तक पका लेंगे। इसे आप हाई फ्लेम पे 1-2 बार स्टर करके जल्दी से पका सकते हैं ताकि हमें कम टाइम लगे। और जैसे चीनी उबल जाए अब इसमें ये उबले हुए तरबूज के छिलके डालकर इसे भी 4 से 5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पे पका लेंगे। हमें इन्हें इतना पकाना है कि थोड़े सॉफ्ट हो जाए और साथ ही में ये ट्रांसपेरेंट भी हो जाए। तो इस तरह के जब ये हो जाएंगे तब हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे, क्योंकि इन्हें ज़्यादा उबालने पर जब हम इन्हें सुखाएंगे तो श्रिंक हो जाते हैं। तो गैस बंद करने के बाद में हम इन्हें 3 बोल्स में डिवाइड कर लेंगे। जितने आपको कलर्स चाहिए, आप यदि चाहें तो एक कलर, यदि आप चाहें तो यहाँ पे 3, 4, 5 कलर, जितने भी कलर आपको बनाने हैं उन बोल्स में इन्हें ट्रांसफ़र कर लें और इसमें आप फूड कलर डालें। तो मैं जैसे यहाँ पे ग्रीन कलर, रेड कलर और येलो कलर डाल रही हूँ। यदि आपके पास इस तरह के फूड कलर नहीं है तो आप केसर को घोल कर डाल सकते हैं या फिर आप पीला रंग के लिए हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं। इन्हें मिक्स करके हम यहाँ पे करीब 3 से 4 घंटे के लिए इन्हें इसी तरह से रहने देंगे ताकि अच्छे से कलर सोक कर ले और काफ़ी मीठी भी हो जाए। देख ही सकते हैं कितना बढ़िया कलर आ गया है इनके ऊपर। तो इस तरह से रखने के बाद में हम इन्हें अच्छे से छान लेंगे। तो एक बर्तन लें और उसको जो मीठा पानी है इसका वह एक छलनी में लेकर इस तरह से छान लेंगे। और हम इस तरह से छानने के बाद में इन्हें एक छलनी या सूती कपड़े पर फैला देंगे ताकि अच्छे से सूख जाए। तो ध्यान रखें इसे इस तरह से फैलाएं कि उसे ऊपर से और नीचे से दोनों तरफ से हवा लगे तो जल्दी सूखती है और ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। और एकदम प्रॉपर तरीके से सूखेंगे ना, हमें एकदम ड्राई नहीं करना है। ये सॉफ्ट और मॉइस्ट रहनी चाहिए, पर ऊपर की कोटिंग इसकी ड्राई हो जानी चाहिए। इस तरह से हमने तीनों को छान लिया है। अब इसे आप फिर जाली पर या फिर कॉटन क्लॉथ पर सुखा लें, जिस तरह से कि मैं आपको बताऊंगी। अब ये जो बचे हुए 3 कलर के हमारे पास पानी यानी मीठा पानी चाशनी रखे हैं, इन्हें फेंके ना, इन्हें किसी भी डेजर्ट में यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसमें समर ड्रिंक्स भी बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने छलनी ली है, ये प्लास्टिक की छलनी है मेरी, और इस पर मैं इस तरह से टूटी फ्रूटी को डाल दूंगी और इन्हें सन ड्राई करूंगी। सिर्फ एक दिन के लिए ही काफ़ी है, बहुत ज़्यादा इन्हें नहीं सुखाना है। यदि ज़्यादा सुखाएंगे तो एकदम श्रिंक और छोटी सी हो जाएंगी। तो इन्हें मैंने यहाँ पे सुखाने के लिए रख दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि नेक्स्ट डे किस तरह की हो जाएंगी। तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट डे हमारे पास में इस तरह की टूटी फ्रूटी बनकर तैयार हो चुकी है और एकदम परफेक्ट बनी है। तो इस बार आप तरबूज छिलकों को फेंके ना, इस तरह से हम बहुत ही आसानी से घर पर टूटी फ्रूटी बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बच्चे तो इसे ऐसे ही खाना पसंद करते हैं। आप इसकी खूब सारी मिठाइयाँ, डेजर्ट, आइसक्रीम, केक्स बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। इसी तरह की मज़ेदार इजी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह के रेसिपीज़ के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you.